हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में आपका welcome है। आज हम करेंगे हमारी activity 5.4 जो कि हमारे class 10th science के chapter number 5 periodic classification of elements से है। तो activity को अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे, बट उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब एंड जो है बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको जो है हमारी सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन जो है वो मिलता रहे। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं हमारी activity 5.4।
करते हैं activity 5.4। सो 5.4 में आपसे कहा है look at the group 1 of the modern periodic table and name the element present in it। यानी कि modern periodic table में ग्रुप 1 में जितने भी एलिमेंट्स प्रेजेंट हैं उनका जो है हमें नेम लिखना है। सो देखिए दोस्तों, ये जो है ये हमारे ग्रुप्स होते हैं एंड ये हमारे होते हैं पीरियड्स। सो ये हमारा होगा ग्रुप 1 एंड ग्रुप 1 में कौन कौन से एलिमेंट प्रेजेंट हैं? Hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium and francium. So जैसा इस activity 5.4 के फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है, सभी एलिमेंट्स के जो है ग्रुप 1 में जो प्रेजेंट है उनके नाम हम यहाँ लिख सकते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं इसी activity में, तो देखिए आगे कहा है यहाँ write down the electronic configuration of first 3 element of group 1। Group 1 के फर्स्ट 3 एलिमेंट्स हमारे कौन कौन से थे? वो थे हाइड्रोजन, लिथियम एंड सोडियम। इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से पहले आपको जो है इनके एटॉमिक नंबर का पता होना चाहिए। तो हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर है 1, लिथियम का 3 एंड सोडियम का 11। सो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में देखिए हाइड्रोजन के तो लास्ट ऑर्बिट में जो है एक ही एटम प्रेजेंट होगा, इलेक्ट्रॉन माफ कीजिए एक ही इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होगा। उसके बाद लिथियम की बात की जाए तो 3 जो इलेक्ट्रॉन्स हैं न्यूट्रॉन में। सो अगर न्यूट्रॉन का फर्स्ट शेल जो होगा उसमें मैक्सिमम आपको पता है कि जो है 2 ही इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हो सकते हैं। सो यानी कि सेकंड ऑर्बिट में हम जाएंगे और जो सेकंड ऑर्बिट वो न्यूट्रॉन लिथियम के लिए जो है लास्ट ऑर्बिट होगा जिसमें एक ही इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होगा। उसी तरीके से सोडियम की बात की जाए तो फर्स्ट ऑर्बिट में 2 इलेक्ट्रॉन्स, सेकंड में जो है मैक्सिमम 8 इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं। तो यानी कि जो लास्ट इलेक्ट्रॉन होगा 1 वो हमारा लिथियम की सोडियम के लिए जो है वो थर्ड जो है ऑर्बिट में जाएगा। तो इसके बाद देखिए इसी activity में आगे पूछा है, हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख दिया। इसके बाद इसी activity में आगे कहा है कि what similarity did you find in their electronic configuration. अभी जो हमने इन तीनों एलिमेंट्स का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखा है, आपको इनमें क्या सिमिलैरिटी मिलती है? तो देखिए इन सब में सिमिलैरिटी ये है कि इन सभी के लास्ट ऑर्बिट में जो है एक एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, या दूसरे शब्दों में कहें तो सभी जो फर्स्ट थ्री एलिमेंट्स इन सभी का जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो है 1। इसके बाद देखिए लास्ट इसमें कहा है, क्वेश्चन पूछा है how many valence electrons are present in these three elements. मैंने आपको बताया था कि इन तीनों ही एलिमेंट्स के देखिए लास्ट ऑर्बिट में एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, और जो लास्ट ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं उन्हीं को हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। तो यानी कि इसका आंसर होगा कि एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है इन तीनों ही एलिमेंट्स में, या वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है वो है 1।
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.